हकनक मार्केटिंग कंपनी लाया है आपके लिए बम्पर ऑफर। हकनक मार्केटिंग कंपनी आपके छोटे से बिजनेस को बड़ा बनाने में मदद करें, वो भी बिल्कुल मुफ्त में। जी हाँ, बिल्कुल फ्री। हकनक मार्केटिंग कंपनी में छोटे से छोटा बड़े से बड़ा ऐड किया जाता है। हकनक मार्केटिंग कंपनी के अधिक जानकारी के लिए कॉल करें nine three two one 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 nine two eight four, nine seven six eight three nine three one three three. ये ऑफ़र सीमित समय के लिए है, तो देर बिल्कुल ना करें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं समीर और आप देख रहे हैं समाज की खबरें हिंदी टीवी न्यूज़। इस वक्त हम हैं malawani मलाड वेस्ट में samay foundation के जो एनजीओ के प्रेसिडेंट हैं, उनके साथ हम बातचीत करेंगे मिस्टर amjad shaikh जी से इस बारे में कि रोड के ऊपर अक्सर कैंपेनिंग करते रहते हैं, बहुत सारे काम करते हैं रोडों के ऊपर, तो रोड का काम कहाँ से कहाँ तक अब तक पहुँचा है, कितनी सक्सेसफुल अब तक इसमें हुए हैं। सर, तो हम देखते हैं ज़्यादातर आप कैंपेनिंग करते रहते हैं रोड को लेकर, तो अब तक इसमें कितनी सफलता मिली है?
अ, देखिए, हम पिछले तीन चार महीने से जो है, काफ़ी काम कर रहे हैं। रमज़ान से पहले से हमने वो एक्टिविटी स्टार्ट की थी। तो ये डीपी प्लान में जो रोड पास हुआ है, है ना, उसको हम चाह रहे थे कि भाई बीएमसी या म्हाडा जिसके भी अंडर में आता है वो क-, जल्द से जल्द कंप्लीट किया जाए और जो पब्लिक की परेशानी है ट्रैफिक को लेके वो ख़त्म हो जाए। उसके लिए हम लोगों ने प्रशासन में, बीएमसी में, एमएलए, एमपी से लेकर मिनिस्टर लेवल तक के लेटर्स लिखे हैं। फाइनल लेटर हमारा चीफ इंजीनियर जो वर्ली में है, तो बीएमसी की जो ब्रिजेज एंड रोड का काम जो देखते हैं उनको तक पहुंच चुका है।
जी।
इवन उसके बीच में हम लोग ने सिग्नेचर कैंपेन्स किए थे जिसमें अठारह हज़ार से ज़्यादा हमको सिग्नेचर्स भी मिले हैं, हमारे पास वो मौजूद हैं। तो अभी ये प्रोसेस हमारा पेपर वर्क का हो चुका है। अभी फाइनल मीटिंग हमारी वर्ली में जो बीएमसी के जो चीफ इंजीनियर है उनसे बाकी है, क्योंकि सिंस दिवाली अभी बीच में आई तो उन्होंने दिवाली के बाद का टाइम दिया है।
जी।
तो वो होने के बाद में हमारी प्लान ये है कि अगर वहाँ से सुनवाई नहीं होती या कुछ कार्रवाई नहीं होती तो हम धरना प्रदर्शन या बीएमसी का घेराव, इस तरीके से जो भी आगे की कार्रवाई रहेगी हम करेंगे और ये मिशन रोड का जो काम है इसको आगे लेके जाएंगे।
ओके सर, जैसे कि आपने बोला रोड को लेकर, तो आपको नहीं लगता है कि एक रोड था जो कि कच्ची रोड से लेके evershine नगर में जोड़ा जा रहा था, जो 2016 में गिर गया था? आपने देखा होगा उस रोड के बारे में टीवी पे चलाया गया था हर चैनल्स पे कि ब्रिज कमज़ोर हो गई थी और गिर गई। कई चैनल्स में इस तरह से चलाया गया था कि उसके नट बोल्ट चोरी हो गए थे, ठीक है। उसके बारे में आप क्या क्या जानते हैं हादसे के बारे में?
देखिए, वो बहुत आ, मेरे ख्याल से पुरानी बात है, लेकिन अभी क्यों जिस चूँकि हम लोग मिशन रोड के ऊपर काम कर रहे हैं, हमको पिछले जो बाइकर्स यहाँ से जाते हैं उनकी भी कंप्लेंट्स आई थी क्योंकि वो जो ब्रिज इतना छोटा सा नैरो ब्रिज है उसके ऊपर भी इतने खड्डे और प्रॉपर ये नहीं है।
जी।
थोड़े दिन पहले उन्होंने किसी ने वहाँ पर बीएमसी ने थोड़ा सा आ, सीमेंट वगैरह डाल दिया था, लेकिन उसके बाद फिर से उखड़ गया।
ओके तो
बहुत रिस्की है वो, आमने सामने एकदम जो होती है नाइट में खासकर रिस्की है। और जो बात आप बता रहे हैं ब्रिज के बारे में जो 2016 में टूट गया था, देखिए मेरे हिसाब से जहाँ तक मेरी जानकारी है, न्यूज़ में भी बहुत सारी चीज़ आई थी कि भाई उसके नटबोल जो है चोरों ने, जो थीफ है उन्होंने चोरी कर ली थी पूरा, जिसकी वजह से ब्रिज गिरा। मुझे मैं मेरी ये मानना है कि चोर लोगों को नटबोल कोई सोने के तो नहीं लगे हुए थे कि जो चोरी करके ले जाके बेच देंगे। ये पूरी तरह से एक साजिश थी जिसके तहत ब्रिज को गिराना था। और ब्रिज गिराने के बाद में आपने देखा होगा उसके बाद की जो कार्रवाई पे आपको नज़र डालेंगे तो ये ब्रिज गिरने से फ़ायदा किसको हुआ?
जी सर, हमारा भी यही सवाल है कि जब ये ब्रिज गिरा, चार से पाँच सालों तक ये ब्रिज बंद था, आने जाने का कोई ज़रिया नहीं था, एक नंबर पे काफ़ी ट्रैफिक हुआ करती थी। आपने पहले देखा होगा या जनता हमारी जानती होगी कि मलाड जाने के लिए जो evershine नगर का रोड था वो एसबीआई जो बैंक था वहाँ से होकर जाता था और बिल्कुल सामने नाला था जो कि बहुत बड़ा था, कई लोग उसमें गिर भी चुके हैं, ऐसा भी था। लेकिन अब आपने देखा होगा कि वहाँ पे काफ़ी भरनी करके अच्छा रोड बना दिया गया है, उसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए वहाँ पर ऐसा है, मैं जो मानता हूँ वहाँ लोकल जो माफिया है, भू माफिया जिसको बोलते हैं या लोकल गुंडे बोलते हैं, लीडर्स बोलते हैं, ये सबकी मिली भगत है ये वहाँ पर। और लोकल जो जिसका नेता बोलते हैं, तो जिसके अंतर्गत वो एरिया आता है, वो भी इसमें मिला हुआ है मेरे हिसाब से। ब्रिज गिरने के बाद में कई साल तक बंद था और वहाँ पर पूरी आप जाकर अभी देखोगे तो पूरी भरनी की गई है, जो नाला था उसको भी कब्ज़ा कर लिया भर के, आप समझे। तो ये सारा करने के बाद में अब उसको बेचने का या कुछ ऐसी मेरे को न्यूज़ आई कि उसको अभी लोग सेल आउट करने की कोशिश में लगे हुए हैं, यानी वहाँ पर कुछ डेवलपमेंट का काम होगा, या बिल्डिंग बनेगी या कंस्ट्रक्शन का कुछ काम होने वाला है। अब हम लोग इसकी जांच पड़ताल कर रहे हैं कि कौन इसके पीछे है, किसका नाम पर वो ज़मीन जो भरनी की गई है वो है। हम बीएमसी से या महाड़ा से या जो भी प्रशासन उसके अंतर्गत आता है, जिसके अंतर्गत वो एरिया आता है, हम उनसे अभी आने वाले दिवाली के बाद में कुछ इंक्वायरीज़ करने वाले हैं। और जो भी कल्पित जो भी मामला आता है, चाहे प्रशासन हो, चाहे कोई लोकल लीडर हो या कोई और पर्सन हो, थर्ड पर्सन हो, तो जिसके नाम पर भी ये मालूम होता है तो हम बीएमसी के आला अधिकारी से इसकी जांच करवाएंगे और इसके ऊपर कार्रवाई करने की मांग करेंगे। ये पर्सनली हम लोग अभी एक दो तीन दिन के अंदर दिवाली के बाद में फिजिकल इंस्पेक्शन करके बाकायदा उसका हम लोग सर्वे करने के बाद में हम लोग कंप्लेंट दर्ज करने वाले हैं।
तो सर, जैसे एक मामला ज़्यादातर सामने आता है, हर इलीगल काम करने वाला असलम भाई के नाम का सहारा लेता है, आप SDPI से हैं तो कैसे इसको फेस करेंगे? हर इलीगल काम करने वाला, चाहे वो भरनी करे, चाहे पार्किंग करे, चाहे चरस बेचे, चाहे गांजा बेचे, हर एक इलीगल काम करने वाला असलम भाई के नाम का सहारा लेता। हम ये कहेंगे बदनाम करता है, इसको आप कैसे फेस करेंगे?
<clears throat> देखिए ऐसा है, चाहे लोकल एमएलए हो, चाहे एमपी हो, चाहे कॉरपोरेटर हो, है ना।
जी।
पहली चीज़ तो ये है कि कुछ लोग ऐसे हैं कि जिसको असलम भाई जानते भी नहीं होंगे, वो असलम भाई का सहारा लेके उनके नाम को बदनाम करके अपना काम निकालने के लिए करता होगा।
जी। जी।
वो तो कैसा होगा, जब हम तहकीक करेंगे तब पता चलता है कि वो तो पता ही नहीं है, उनका इन्वॉल्वमेंट ही नहीं है इसके अंदर। तो कुछ ग्रुप गुट जो होते हैं, जैसे भरनी का होगा या और कोई भी इशू होगा, लोकल में कहीं भी कुछ काम करते हैं तो ये बताते हैं कि भाई हम लोग असलम भाई के आदमी हैं, जिससे क्या होता है कि उनको तो पता ही नहीं रहता और वो उनको बदनाम करने की कोशिश की जाती है।
जी।
एक पहलू ये है। <clears throat> कोई पहलू के अंदर हो सकता है कि उनके आदमी रियल में हो, हो सकता है उनका इन्वॉल्वमेंट रियल में हो, वो कब पता चलेगा?
जी।
जब जांच होगी, तहकीक होगी, तब जाके पता चलेगा। अभी हम लोग खाली हवा में बात करके किसी को भी बदनाम करना या ये उनका आदमी है या उनके इशारे पे काम कर रहा है, तो ये बिना तहकीक के, बिना प्रूफ के अगर हम ऐसा कुछ बोलते हैं तो ये गलत बात है मेरे हिसाब से।
बराबर।
तो जब तक सबूत, हाँ सबूत होता है तो हम खुल के मीडिया में भी बोलेंगे कि ये इन्वॉल्व है, चाहे एमएलए हो, चाहे एमपी हो या मिनिस्टर हो, हम खुल के बोलेंगे, लेकिन प्रूफ मिलना चाहिए उसका। बिना प्रूफ के हम बात नहीं करेंगे।
तो आप मानते हैं कि उनको बदनाम करने के लिए ये किया जाता है?
जी मानते ना, मैं, मेरा तो मानना है कि उनको बदनाम करने के लिए कोई भी बड़ा आदमी हो, चाहे एमएलए हो, अभी गोपाल शेट्टी के एरिया में भी उनका नाम लेके बहुत सारे काम होते होंगे। अब गोपाल शेट्टी को पता ही नहीं कि भाई मेरे अंदर लगते मेरा नाम लेके ऐसा कुछ काम हुआ है करके छोटी छोटी चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होते। अभी असलम भाई के अंदर भी, malawani के अंदर जितने भी काम होते हैं ज़्यादातर तो जो अगर इलीगल है या कुछ है तो बोले भाई हम असलम भाई को मालूम है या असलम भाई के आदमी है या असलम भाई का बैनर लगा देते हैं और उसके ऊपर उनकी फ़ोटो होती है तो समझते हैं कि भाई असलम भाई के साथ में है। तो वो जब काम करते हैं तो लोग भी समझते हैं कि असलम भाई के इशारे पे हो रहा है काम, तो जबकि उनको असलम भाई को पता ही नहीं होगा कि ये काम वो बता रहे हैं या उनको मालूमात भी होगी इसके बारे में। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन जब तक आपके पास प्रूफ नहीं हो, चाहे मेरे पास हो, मेरा कहने का मतलब मैं किसी को डिफेंड नहीं कर रहा हूँ। अगर कोई इसमें इन्वॉल्व होता है, चाहे एमएलए aslam shaikh हो, चाहे एमपी गोपाल शेट्टी जी हो या और कोई भी हो, तो हम तो खुल के मीडिया पे बोलेंगे कि भाई ये इन्वॉल्व है, इन्होंने इसमें इनका हाथ था या इनकी वजह से ये हुआ, आप समझे। तो जैसे यहाँ पर भी कोई काम हो रहा है, हमने बीच में पिछले इंटरव्यू में मैंने बताया था कि ड्रग्स के मामले में और दूसरे मामले में कि सारे लोग इन्वॉल्व हैं इसके अंदर।
जी।
मैंने खासकर कहा था कि भाई aslam shaikh, अ, उनको हटाना चाहिए, उनका काम है ये। पुलिस, पुलिस, पुलिस प्रशासन से एनडीपीएस एक्ट के तहत वो नारकोटिक डिपार्टमेंट में इतना पर, ये रख सकते हैं, जब पालक मंत्री थे वो तो कर सकते थे काम, लेकिन नहीं किया उन्होंने।
जी।
जो ड्रग्स का था और दिन ब दिन बढ़ते जा रहा था, तो वहाँ पर तो हमने खुल के बोला।
जी।
अब ये भू माफिया और ये दूसरे इश्यूज जो आप बता रहे हैं, जो पीछे का भी जो बता रहे हैं आप, वो evershine नगर का, तो उसमें तो हम ये नहीं कह सकते कि अभी वो खुल के उनका हाथ है या नहीं है, जबकि जब तक जांच हो या ना हो।
सर मेरा ये कहना है कि जिसने भी जिसके भी नाम पे ये प्रॉपर्टी प्रेजेंट टाइम पे है या जिसने भी उसको भरनी करवाया है, उसी को उस नाले को, ब्रिज को गिराने से फ़ायदा हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल।
किसी भी कार्य में जब तक आपका फ़ायदा नहीं रहेगा आप क्यों करवाओगे? उस ब्रिज को गिरवाया गया, उस नाले को भरनी कराया गया, अब उसको बेचने की तैयारी की जा रही है।
बिल्कुल सही बात। देखिए, हम वही देखना चाह रहे हैं कि ये जो भरनी कराई गई है किसकी ज़मीन पे की गई है, किसके नाम पे अलॉट है, किसके नाम पे रजिस्टर्ड है, है ना, कौन कंस्ट्रक्शन करने वाला है। तो जब ये पता चल जाएगा तो वो ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि ब्रिज किसने गिराया है, यानी जो चेहरे छुपे हुए हैं वो खुल के सामने आ जाएंगे जांच के बाद में।
तो सर, जैसे कि आपने यहाँ तो इंटरव्यू दे दिया, क्या आपकी टीम वहाँ पे सर्वे के लिए जाएगी?
मैंने जैसे आपको कहा अभी इससे पहले कि ये दिवाली जो है 25 तारीख के बाद में हम लोग 26 या 27 तारीख को स्पॉट पे पहुंच के पूरा जायज़ा लेंगे, उसकी फ़ोटोज़ लेंगे, उसका मुआयना करेंगे, एरिया नापेंगे और वो चीज़ जो है इसकी कंप्लेंट बनाकर हम लोग जो है बीएमसी या आला अधिकारी कमिश्नर लेवल पर ये सबमिट करने वाले हैं और उनकी जांच की मांग करने वाले हैं। अगर ये कार्रवाई जल्द से जल्द नहीं हुई तो उसके ऊपर हम लोग वहाँ पर धरना प्रदर्शन भी करेंगे, उसको लेके आला अधिकारी के ऑफिस का घेराव भी करेंगे।
ओके सर, thank you. तो आपने देखा, हमने बातचीत किया, ब्रिज गिरा नहीं गिराया गया था, ऐसा हम इसे कह सकते हैं। धन्यवाद।